आज मैं लड़कों के कुछ ऐसे आदोते के बार में बोलने जा रहा हूँ जो लड़कियों को बिल्कुली पसंद नहीं होती पहली गलती है एक लड़की के सामने दूसरी लड़की की तारीफ करना भाई दुनिया के कोई भी लड़की नहीं चाहेगी कि उसके सामने किसी दूसरी लड़की की तारीफ हो वो तुम्हें तब ही कुछ नहीं बोलेगी पर दिल ही दिल में तुमसे नफरत करने लगेगी तो गलती से भी किसी भी लड़की के सामने दूसरी लड़की की तारिफ मत करना और यही नहीं अपनी girlfriend या friend के सामने किसी दूसरी लड़की का नाम भी मत लेना दूसरी गलती है किसी अंजान जगे पर लड़की को अकेला छोड़ देना बहुत बार ऐसा होता है, हम लड़की के साथ कई घूमने जाते है हमें कुछ लाने के लिए या कुछ काम की बज़ा से उससे थोड़े टाइम के लिए उससे दूर होना पड़ता है लड़की इसी बात पर भी बुरा मान जाती है वो समझती है इस लड़की में responsibility नाम की कोई चीज नहीं है मैं तो एक बार मेरी girlfriend को पैट्रोल के बाहर खड़ी करके पैट्रोल भरने गया और एक बार उसे बिठा कर पानी और स्नैक्स लेने गया था तो भी वो मुँ खुलाए वेटी थी दिन भर इसी बात को लेकर ताने दिये उसने तब से मैं समझ गया अब पैट्रोल वहरते वक्त मैं बोलता हूँ उस तरफ खड़े वज़ा मैं पैट्रोल भर कर आता हूँ अब बोलकर जाता हूँ 10 मिनुट मैं आता हूँ सनैक्स और पाने लेकर पर 10 मिनुट बोलकर एक घंटा नहीं लगाना है तीसरी गलती है लड़की पर ध्यान न देना यार तुम्हारी गल्फरेंट पहले से ज़ादा मेकप में नजर आ रही है ज़ादा सेक्सी नजर आने की कोशिश कर रही है तुम्हारे सामने छोटे बच्चों की तरह बीहेब कर रही है या इग्नॉर कर रही है तो समझो तुम्हारे पैFrom में कमी आ गई है लड़की को लगने लगा है तुम उससे पहले ऐसा पैर नहीं करते और यही बात लड़कियों को बिलकुल ही पसंद नहीं होती चोती गलती है लड़कियों की रिस्पेक्ट ना करना तुम चाहे लड़की को दे भी समझते हो या उसे रोज बताते हो कि मैं लड़कियों की कितनी इज़त करता हूँ लेकिन लड़की को कभी भी लगे कि तुम नाटक कर रहे हो तो लड़की तुमें छोड़ कर चली जाएगी लड़की तुमसे कहेगी वह कोमल है ना, वो ना रात-रात बाहर भाहर घुमती है मुझे तो लगता है उसका बहुत सारे लड़कों से चक्कर है पूनम बता रही थी वो ना कौल गल है अब तुम क्या reply दोगे तुम भी अपना मोहन ग्यान बाटने लगते हो तुम कहते हो हाँ हो सकता है तू ना उसे दूर रहा कर उसे बात मत करना और यही नहीं जब तुम अंजयनवी भी लड़की के सामने दूसरी लड़की को गाले निकाल रहे होते हो जब बोलते हो कि लड़कीया धोके बाज होती है तब भी तुम अपने पैर पर कुलाडी मार रहे होते हो पाच भी गलती है लड़की के सामने Oversmart हरकत करना मतलब लड़की को इंप्रेस करने की कोशिश करना माननो तुम अच्छा इंगलिश नहीं बोल पाते फिर भी लड़की को इंप्रेस करने के लिए इंगलिश जाढना लड़की को इंप्रेस करने के लिए एकटिंग करके बात करना भी ओवरिस्मर्ट हरकत है यार तुम stylish हो और handsome हो लड़की को हसानी के लिए जोकर बनना भी ओवरिस्मार्टनेस है वीडियो कैसी लेगे कमेंट करके जरूर बताना ऐसी बेवकोफिया ऐसी गलतिया आगे नहीं करना चाते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आपका समय बहुत बहुत ही अच्छा हो खुश रहिए और अपना ख्याल लेखिए बाई बाई